हेलो और नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका The Cinema Cult में। आज पहली बार मैं मेरे चैनल पर किसी मूवी सीरीज को एक्सप्लेन करने वाला हूं और जो मूवी सीरीज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं वो नॉर्वे की number one horror slasher series है जिसका नाम है Cold Prey. अब मेरे ख्याल से यूट्यूब पर एक दो लोगों ने ही इस सीरीज के सिर्फ फर्स्ट पार्ट को एक्सप्लेन किया है, तो मैंने सोचा कि मैं पूरी सीरीज को एक्सप्लेन करूंगा। इस सीरीज में टोटल तीन पार्ट्स है और आज मैं एक्सप्लेन करूंगा फर्स्ट पार्ट को। Cold Prey 2006 में रिलीज हुई थी और इस मूवी को पूरी सीरीज में सबसे बेस्ट मूवी माना जाता है और ये एक Slasher थ्रिलर जॉनरे की मूवी है। इस मूवी को डायरेक्ट किया है रोआर उथॉग ने। आईएमडीबी पे इसे मिले हैं 6.3 आउट ऑफ 10 स्टार्स और ये मूवी अंडररेटेड होने के कारण सड़े हुए टमाटर पर लोगों ने इसे रेटिंग नहीं दी है, पर इसका ऑडियंस स्कोर अवेलेबल है जो कि है 55%। तो बिना देरी किए जितने भी नए व्यूवर्स चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि हमें जल्द से जल्द 10K का टारगेट पूरा करना है जिससे हम थोड़ी ही दूर है। तो इसी के साथ बिना देरी किए रोल the intro. Movie शुरू होती है एक लड़के को दिखाते हुए जो बर्फीले तूफान में अपनी जान बचाने के लिए किसी से भाग रहा था और उसके लेफ्ट आंख पे एक बहुत बड़ा बर्थ मार्क रहता है जिससे उसकी पूरी आंख कवर थी। इस बीच हमें दिखाया जाता है कि पुलिस उसके माँ बाप से उसके लापता होने के बारे में पूछताछ करती है। भागते भागते वो लड़का एक खाई में गिर जाता है और वो अननोन पर्सन उसके ऊपर बर्फ डालने लगता है। वो लड़का अपने जान के लिए भीख मांगता है पर वो अननोन पर्सन उसे बर्फ में जिंदा दफना देता है। इसके बाद ओपनिंग क्रेडिट्स के दौरान यूटनहाइम के पहाड़ों में लापता हुए लोगों के बारे में न्यूज दिखाई जाती है। सीन सीधा प्रेजेंट डे पे शिफ्ट होती है जहां कुछ फ्रेंड्स का ग्रुप स्नोबोर्डिंग करने के लिए यूटनहाइम के पहाड़ों में जा रहा था। इस ग्रुप में पांच लोग थे जिसमें सबसे पहले है यानिक और उसका बॉयफ्रेंड Eirik, दूसरा है Mikael और उसकी गर्लफ्रेंड Ingunn और लास्ट में है एक तरफा प्रेमी Morten टोबियास, क्योंकि उसकी शक्ल देखकर ही पता चलता है। खैर, इन्हें अकेले ही स्नोबोर्डिंग करनी थी इसलिए ये लोग वहाँ ऐसी जगह पर जाते हैं जहाँ पर क्राउड ना हो। वहां पहुंचने पर ये लोग रोड साइड पे अपनी गाड़ी पार्क करके पहाड़ों तक पैदल चल के जाते हैं। पहाड़ के शिखर पर पहुंचकर ये लोग अपनी स्नोबोर्डिंग शुरू करते हैं। स्नोबोर्डिंग करते करते Morten टोबियास लड़खड़ा जाता है और बहुत ही बुरी तरह गिरता है जिसमें उसके पैर की हड्डी टूट जाती है। यानिक उसका पैर फिक्स करती है पर मॉर्टन को अर्जेंट मेडिकेशन की जरूरत थी। वहां उन्हें कोई नेटवर्क भी नहीं मिलता और वो लोगों ने कार भी इतनी दूर पार्क की थी कि वहां पहुंचते पहुंचते रात हो जाती, तो वो लोग यहाँ वहां देखने लगते हैं। चलते चलते यानिक को ढलान की तरफ एक होटल दिखता है और वो लोग मॉर्टन को लेकर सीधा वहां जाते हैं इस उम्मीद में कि शायद वहां कोई मदद मिल जाए। वहां पहुंचने पर वो लोग पाते हैं कि होटल सुनसान और वीरान पड़ा हुआ था और उसे देखकर ऐसा लगता है कि वहां पर बहुत वक्त से कोई आया भी नहीं था। Eirik दरवाजे पर जाकर चेक करता है पर दरवाजा अंदर से लॉक था। अब मॉर्टन को अर्जेंट मेडिकेशन की जरूरत होने के कारण Eirik को कुछ और नहीं सोचता, तो इसलिए वो एक खिड़की की कांच तोड़ के अंदर जाता है और उनके लिए दरवाजा खोलता है। वो लोग अंदर जाते हैं और यानिक मेडिकल सप्लाईज ढूंढने लगती है। तभी उसे वहां एक बॉक्स मिलता है जिसके अंदर सुपर ग्लू था और शॉटगन की एक गोली।
यानिक उन्हें वहां मिले अल्कोहल और सुपर ग्लू से मॉर्टेन का टूटा हुआ पैर चिपकाती है। और ये मेरी एक्सप्लेनेशन में दूसरी बार हो रहा है जहां पर कोई किसी का बॉडी पार्ट अल्कोहल और सुपर ग्लू से चिपका रहा है। खैर, वो लोग रियलाइज करते हैं कि बाहर अंधेरा हो रहा है, तो रात काटने के लिए वो सब यहीं रुकने का फैसला करते हैं। इसके बाद Eirik, Mikael और Ingunn उस अबेंडन रिसोर्ट को एक्सप्लोर करने के लिए जाते हैं और यहाँ यानिक मॉर्टेन को कंपनी देने के लिए रुकती है। तभी यानिक को लॉज के मेन डोर जोर से ओपन होने की आवाज आती है। वो लैंप लेकर दरवाजे से बाहर देखती है, तभी उसे ऐसा लगता है जैसे उसने किसी को जाते हुए देखा, पर जब वो ध्यान से देखती है तो उसे कोई नहीं दिखता। वो सोचती है कि बाहर चल रहे तूफान के कारण दरवाजा खुल गया होगा, तो इसलिए वो दरवाजा बंद करके अंदर आ जाती है। यहाँ इन तीनों को एक हॉल में घूमते घूमते फर्श पर कांच के टुकड़े पड़े हुए मिलते हैं, जो कि दीवार पे लगे कुल्हाड़ी के केस के थे और किसी ने उस केस को तोड़कर वहां से कुल्हाड़ी निकाल ली थी। Eirik कहता है कि शायद किसी को कुछ ज्यादा ही जरूरत थी इस कुल्हाड़ी की। तभी मिकाल को सीढ़ियां दिखती है जो कि नीचे तहखाने की तरफ जाती थी। वो तीनों बेसमेंट में पहुंचते हैं जहां पर उन्हें जनरेटर मिलता है। Eirik उस जनरेटर को फिक्स करता है जिससे रिसोर्ट की इलेक्ट्रिसिटी वापस आ जाती है। इलेक्ट्रिसिटी आने के बाद मिकाल और Ingunn वहां से चले जाते हैं। अपने हाथ पोंछने के बाद Eirik वापस ऊपर ही जा रहा था, तभी उसे तहखाने से क्लैंकिंग नॉइज सुनाई देती है। उसे लगता है कि शायद वो मिकाल और Ingunn है। वो उन्हें थोड़ा केयरफुल रहने के लिए कहता है, पर उसे कोई रिप्लाई नहीं मिलता। यहाँ मिकाल और Ingunn को एक रूम मिलता है जिसका बेड और आसपास की चीजें बुरी तरह जली हुई थी और उसकी खिड़की भी टूटी हुई थी। Ingunn ये एज्यूम करती है कि जो भी इस रूम में था शायद वो सो रहा था और उसे पता नहीं चला कि रूम में आग लग चुकी है, पर जब तक वो उठा तो आग इतनी बढ़ चुकी थी कि वो दरवाजे तक पहुंच नहीं सका, इसीलिए वो खिड़की से कूद गया होगा। तभी उनकी नजर उस रूम के बाथरूम में पड़ती है जहां पर लगभग हर जगह खून लगा हुआ था, जो कि अब सूख चुका था। सब लोग लाउंज में वापस आते हैं जहां पर वो सब सिचुएशन का फायदा उठाते हैं। वो लाउंज में पड़े सिक्सटीज और सेवेंटीज के स्टीरियो इक्विपमेंट में गाने चलाते हैं और वहां पर पड़ी फुकट की शराब पीकर एंजॉय करते हैं। यानिक को उस होटल की गेस्ट बुक मिलती है जिसमें वो पाती है कि लास्ट जिस गेस्ट ने इस होटल में चेक इन किया था वो 1975 में था और नीचे एक मैसेज लिखा था कि उम्मीद मत हारना, हमें यकीन है कि आपको आपका बेटा जरूर मिलेगा। और मेरे ख्याल से ये चीज सजेस्ट करती है कि शायद उसके बाद से ये होटल क्लोज ही है। खैर, बुक के अंदर उन्हें एक फैमिली की पिक्चर मिलती है जिसमें आंख पर बर्थ मार्क वाला लड़का अपने माता पिता के साथ था। Eirik Mikael और Ingunn से पूछता है कि वो नीचे तहखाने में क्या शोर कर रहे थे, पर वो दोनों कहते हैं कि उन्होंने कोई भी शोर नहीं किया था। रात को सब सोने की तैयारी करते हैं और मिकाल और Ingunn लॉन्च से चाबी लेकर रिसोर्ट के किसी स्पेशल स्वीट में सोने के लिए जाते हैं। यानिक और Eirik पार्लर में सोते हैं और मॉर्टेन टोबियास अकेला काउच पे। स्वीट में मिकाल Ingunn की एक पर्सनल बात पर थोड़ी बहस हो जाती है और मिकाल Ingunn को रूम में अकेला छोड़ के ऊपर लाउंज में चला जाता है और वहां बैठकर स्टीरियो का वॉल्यूम फुल करके फुकट की दारू पीने लगता है। स्वीट में Ingunn नहाने के लिए शावर चालू करती है, पर शावर में से पानी के साथ खून भी मिक्स आता है। Ingunn डर के मारे शावर ही बंद कर रही थी, तभी उसके पीछे से कोई स्वीट के अंदर आता है। Ingunn को लगता है कि मिकाल वापस आया है। वो मिकाल को आवाज लगाती है और अंदर बाहर भी देखती है, पर उसे कोई नहीं दिखता। Ingunn अपने कपड़े उठाकर स्वीट से जाने लगती है, तभी सडनली पीछे से एक अननोन पर्सन उसके कंधे पे पिकैक्स मारता है। वो पर्सन Ingunn को रूम के अंदर घसीटने लगता है। Ingunn मदद के लिए चिल्लाती है, पर बाहर में चल रहे म्यूजिक के कारण उसकी आवाज किसी को भी सुनाई नहीं देती। वो फिर से Ingunn पर हमला करता है, पर Ingunn कैसे तो खुद को छुड़ाकर खून से लथपथ हॉल में भागने लगती है। वो लॉन्च पहुंचने ही वाली थी, तभी वो आदमी उसके पैर के बीच में पिकैक्स डालकर उसे गिरा देता है। वो रेंगते हुए सीढ़ियों पे जाने लगती है और उसे मिकाल दिखता है जो कि सामने ही बाहर में बैठा था, पर इससे पहले वो उसे आवाज लगा पाती, वो आदमी सीधा Ingunn के पीठ में पिकैक्स घुसा देता है और उसकी लाश को घसीट के ले जाता है।
अगली सुबह मिकाल इंगन के लिए नाश्ता लेके स्वीट जाता है और दरवाजा बजाता है। वो कल रात के लिए माफी मांगता है पर उसे कोई रिप्लाई नहीं मिलता। यहाँ Eirik मदद लाने के लिए होटल से चला जाता है और यानिक से कहता है कि वो जल्दी वापस आएगा। मिकाल ऊपर आकर यानिक को बताता है और तभी होटल की इलेक्ट्रिसिटी जाने लगती है। यहाँ बाहर Eirik को बर्फ में कुछ खून के धब्बे दिखते हैं और उनका पीछा करने पर उसे एक स्नो के ढेर के पीछे इंगन की बॉडी मिलती है। Eirik इंगन को चेक ही कर रहा था तभी Eirik के पीछे बर्फ में से वो आदमी निकलता है, पर इससे पहले Eirik कुछ कर पाता वो आदमी पिकैक्स का दूसरा साइड उसके थोबड़े पे दे मारता है। सीन ब्लैकआउट होकर यानिक और मिकाल पे शिफ्ट होती है जो कि बेसमेंट के जनरेटर को चेक कर रहे थे। यानिक कहती है कि हम इसमें फ्यूल डालकर इसे फिर से शुरू कर सकते हैं। मिकाल को पास ही एक फ्यूल कैन दिखती है और जैसे ही वो फ्यूल कैन उठाता है वहां पड़े कपड़े में लिपटा हुआ सामान उस पर गिरता है। मिकाल उठता है और वो दोनों देखते हैं कि उस सामान के पीछे एक दरवाजा था। वो दोनों उस दरवाजे को खोलकर अंदर जाते हैं तो देखते हैं कि उनके आसपास के शेल्फ्स पर ski poles, winter caps, sunglasses and और भी ढेर सारी चीजें पड़ी हुई थी, जिसे देखकर मिकाल कहता है कि ये कोई लॉस्ट एंड फाउंड डिपार्टमेंट लगता है। और अंदर जाने पर उन्हें एक कैबिन मिलता है जहां बहुत सारे हथियार और अलग अलग तरह के ट्रैप्स पड़े हुए थे। टेबल पर यानिक को कुछ न्यूज़पेपर की कटिंग्स मिलती है जिसमें एक कटिंग में बर्थ मार्क वाले लड़के के गुम होने की न्यूज़ थी, दूसरे में उस लड़के के गुम होने के बाद उसके फैमिली के गुम होने की न्यूज़ थी और लास्ट के कटिंग में इस होटल की फोटो के साथ एक हेडलाइन थी कि ये होटल ऑफ इविल है। मिकाल कहता है कि अगर ये होटल तीस सालों से बंद है तो यहाँ और उस शेल्फ्स पर पड़ी हुई चीज़ों का क्या, ये सब तो तीस साल पुराने नहीं लगते। वो कहता है कि हमें यहाँ से जाना चाहिए और वो दोनों वहाँ से निकल जाते हैं। मिकाल लॉन्ज में मॉर्टेन को चेक करने जाता है और यहाँ यानिक इंगन से बात करने के लिए आती है। कोई रिप्लाई न मिलने पर वो रूम के अंदर जाती है तो देखती है कि हर जगह खून ही खून था। वो मिकाल और मॉर्टेन को अपने साथ लाती है। मिकाल को खून से भरे फर्श पर इंगन का लॉकेट मिलता है जिसे देखकर वो शॉक हो जाता है। यानिक कहती है कि हमें इस होटल से फौरन निकलना होगा। वो लोग वापस लॉन्च की तरफ ही जा रहे थे तभी मेन डोर के खुलने से तेज हवा हॉलवे से होते हुए उनके चेहरे पे लगती है, जिससे वो समझ जाते हैं कि लॉज में कोई और भी है। वो तीनों एक दूसरे खाली रूम में घुस जाते हैं और दरवाजे को लॉक करके उस रूम में पड़ा हुआ एक वुडन साइड बोर्ड दरवाजे पे लगा देते हैं। मॉर्टेन यानिक से पूछता है कि ये सब क्या चल रहा है। यानिक उसे बता दी कि तहखाने में कोई रहता है और उसने बहुत सारी चीजें कलेक्ट करके रखी है, ऐसी चीजें जो लोग आमतौर पर पीछे छोड़ के नहीं जाते। मिकाल कहता है कि उसे इंगन को ढूंढना है। यानिक कहती है कि तुम्हें लगता है कि वो जिंदा होगी, पर मिकाल नहीं मानता और वो रूम से निकलकर लॉन्च में जाता है। वहाँ वो पागलों की तरह इंगन को आवाज देने लगता है। फिर लॉन्च के ऊपर बने किचन में चेक करने जाता है। अचानक से उसके चेहरे की तरफ एक पिकैक्स आता है, पर वो वक्त पे साइड हो जाता है और वो किलर मिकाल पे हमला करने लगता है। मिकाल उससे बचकर किचन से सीधा लाउंज में उड़ी मारता है और होटल से बाहर भाग जाता है। वो किलर बाहर आकर यहाँ वहाँ देखने लगता है, पर शाना मिकाल उस किलर के ठीक ऊपर मेन डोर के छत पर छुपा था। उस किलर के जाने के बाद वो यानिक और मॉर्टेन के पास रूम में आता है और दरवाजा लॉक करके फिर से वो वुडन साइड बोर्ड लगा देता है और उन दोनों को अपने साथ साइड बोर्ड पर प्रेशर डालने के लिए बिठाता है। तभी वो किलर बाहर से दरवाजे को धक्का देकर अंदर घुसने की कोशिश करता है और ये तीनों डर के मारे चिल्लाने लगते हैं। कुछ अटेम्प्ट्स के बाद वो आदमी वहां से चला जाता है। उसके जाते ही मिकाल कहता है कि वो आसानी से दरवाजे को तोड़ सकता था, पर उसने ऐसा नहीं किया। हमें अभी के अभी यहाँ से भागना होगा। पर मॉर्टन कहता है कि मेरे पैर का क्या। मिकाल यानिक से कहता है कि हम दोनों यहाँ से निकल सकते हैं, ये वैसे भी कुछ काम का नहीं रहा।
और ये सुन के मॉर्टन के साथ साथ मेरा भी दिमाग खराब हो गया। जब साला दोस्ती ऐसा हो तो दुश्मन की क्या जरूरत है। खैर यानिक कहती है कि हम कोई और रास्ता ढूंढेंगे, पर मिकाल कहता है कि तुम समझ नहीं रही, वो आदमी का साइज एक घर के जितना है और उसके पास बहुत बड़ा पिकैक्स है। मिकाल खिड़की से जाने लगता है और यानिक कहती है कि अगर तुम चले जाओगे तो हमारे पास कोई भी चांस नहीं बचेगा, पर मिकाल कहता है कि हमारे पास वैसे भी कोई चांस नहीं है। और मतलब ही मिकाल खिड़की से निकल जाता है और शेड की तरफ भागता है, पर जैसे ही वो शेड का दरवाजा खोलता है नीचे छुपाए हुए एक बेयर ट्रैप में उसका पैर फंस जाता है। यानिक और मॉर्टन ये सब खिड़की से देख रहे थे। मिकाल कैसे तो अपना पैर बेयर ट्रैप से निकालता है और शेड के अंदर जाके छुप जाता है। अचानक से एक बड़ा सा माउंटेन मैन रिजॉर्ट के बाहर आता है और उसने एनिमल स्किन और स्नो गॉगल्स पहन रखे थे। वो शेड के अंदर घुसता है तभी मिकाल वहां से भागने लगता है, पर माउंटेन मैन उसे पकड़ लेता है और उसकी गर्दन पकड़ के तोड़ देता है, जिसके कारण मिकाल उसी वक्त परलोक सिधार जाता है। ये खतरनाक सीन देखकर यानिक और मॉर्टन की डर के मारे हालत खराब हो जाती है। यानिक उसी वक्त मॉर्टन को पेंट्री ले जाती है और उसे वहीं रुकने के लिए कहती है और जब तक वो वापस लौट कर आए उसे वहां पर एक कैन का लेबल याद करने के लिए कहती है। यानिक के जाने से पहले मॉर्टन यानिक को कहता है कि मैं तुमसे, और यानिक कहती है मैं जानती हूँ, और ये कहकर वो वहां से चली जाती है। मैंने कहा था ना ये बंदा एक तरफा प्रेमी है। खैर वो मेन डोर के पास ही जा रही थी तभी उसे बाहर से माउंटेन मैन इसी तरफ आते हुए दिखता है। यानी कि एकदम स्पीड से साइड होकर नीचे लेट जाती है। दरवाजा खुलता है और माउंटेन मैन मिकाल की लाश को घसीटते हुए अंदर ले जाता है। यानिक मौका देखकर बाहर निकल जाती है और भागकर शेड में जाती है, जहां उसे कुछ स्कीज, एक टॉर्च और शॉटगन मिलती है, पर शॉटगन के अंदर गोलियां नहीं थी। तभी उसे याद आता है कि शुरू में उसे मेडिकल सप्लाईज ढूंढते वक्त पार्लर में एक शॉटगन की गोली मिली थी। वो फटाफट पार्लर जाती है और लकीली उसे वहां गोली मिल जाती है। फिर उसे शॉटगन के अंदर लोड करके वो मॉर्टन के पास जाती है और उसे कहती है कि उसके पास एक प्लान है। बेसमेंट में जाते वक्त मॉर्टन उससे पूछता है कि हम करने क्या वाले हैं। यानी कहती है कि हम उसे झांसा देकर यहाँ लाएंगे और उसे उसके ही रूम में लॉक कर देंगे। वो मॉर्टन को एक कोने में बिठाती है और शेड में मिला टॉर्च देकर कहती है कि मैं अंदर जा रही हूँ, तुम्हें जैसे ही उसके आने की आवाज सुनाई दे मुझे टॉर्च से सिग्नल देना। यानिक जनरेटर बंद कर देती है जिससे माउंटेन मैन समझ जाए कि वो लोग नीचे है। यानिक माउंटेन मैन के रूम का दरवाजा खोलती है और वेट करती है कि जैसे ही माउंटेन मैन दिखे तो वो उसे शूट कर दे, पर तभी उसका ध्यान नीचे जाता है और वहां उसे Eirik का किचन मिलता है जो उसने Eirik को जाते वक्त दिया था। यानिक उस रूम के अंदर जाती है और देखती है कि मिकाल और Ingunn की लाशें वहां पड़ी हुई थी। तभी कोई उसका पैर पकड़ लेता है और वो Eirik था जो अब तक जिंदा था, पर माउंटेन मैन ने उसे चेन्स में बांध के रखा था। वो उसे छुड़ाने की कोशिश करती है पर नहीं छुड़ा पाती। यहाँ बाहर मॉर्टन को एक बॉक्स कटर मिलता है और उसे वो अपने पॉकेट में डाल देता है। तभी उसे माउंटेन मैन के आने की आवाज सुनाई देती है और वो यानिक को सिग्नल देता है। यानिक Eirik से कहती कि वो हिले ना और फटाफट बाहर आकर एक पर्दे के नीचे छुप जाती है। तभी माउंटेन मैन अंदर आता है। पहले वो यहाँ वहाँ देखता है, फिर उसके बाद वो बैक रूम को बाहर से बंद करने वाली लकड़ी को अपने साथ अंदर ले जाता है ताकि कोई उसे बाहर से लॉक ना कर सके। उसी वक्त मॉर्टन से कोई चीज हिल जाती है जिसकी आवाज से माउंटेन मैन अब उसकी तरफ आ रहा था। तभी यानिक उस कपड़े से बाहर निकलकर उस पर गन पॉइंट करती है, पर माउंटेन मैन डेढ़ शाना था, वो उसी वक्त खुद की फ्लैश लाइट ऑफ कर देता है और बैटमैन की तरह अंधेरे में गायब हो जाता है। यानिक जल्दी सोचते हुए उस बैक रूम का दरवाजा बंद करके वहां लकड़ी की जगह अपनी शॉटगन लगा देती है। तभी अंदर से वो माउंटेन मैन दरवाजे को धक्का देने लगता है और तीन चार कोशिश के बाद वो धक्का देना बंद कर देता है। मॉर्टन कहता है कि अरे ये आइडिया तो काम कर गया, चलो निकलते हैं यहाँ से। पर यानिक कहती है कि एरिक अंदर ही है और मैं उसे यहाँ छोड़कर नहीं जाऊंगी। तो मॉर्टन पूछता है कि अब क्या करना है। यानिक कहती है कि हम उसे बाहर आने देंगे और जैसे ही वो बाहर आएगा मैं उसे शूट कर दूंगी। यानिक वहां से अपनी शॉटगन निकालती है और मॉर्टन के साथ दरवाजे पे गन पॉइंट करके खड़ी हो जाती है। माउंटेन मैन बाहर आया इसलिए मॉर्टन पास पड़ा एक पाना दरवाजे पे फेंकता है। दो सेकंड बाद दरवाजा खुलता है और यानिक शूट कर देती है, पर मॉर्टन उसी वक्त उसकी गन घुमा देता है क्योंकि वो देख लेता है कि माउंटेन मैन एरिक को as a human shield use कर रहा था। एरिक यानिक की गोली से तो बच जाता है, पर माउंटेन मैन अपना पिकैक्स एरिक के पीठ में घुसाकर आर पार कर देता है, जिससे एरिक वहीं मर जाता है। मॉर्टेन यानिक से उसकी एम्प्टी शॉटगन लेता है और उसे भागने के लिए कहता है और यानिक वहां से भाग जाती है। और मॉर्टेन माउंटेन मैन के ऊपर गन पॉइंट करके उसे पीछे हटने के लिए कहता है, पर वो फिर भी उसकी तरफ बढ़ रहा था। मॉर्टेन वो गन उस पर फेंकता है और पास में पड़े एक सौ से उसे रोकने की कोशिश करता है और मॉर्टेन को देख के mountain man be like bro really. Mountain man उसके पैर में पिकैक्स मारता है जिससे मॉर्टेन नीचे गिर जाता है। वो उस सौ से माउंटेन मैन का पैर काटने की कोशिश करता है, पर माउंटेन मैन सीधा उसके सीने में पिकैक्स घुसा देता है और मॉर्टेन भी मर जाता है। यहाँ यानिक होटल से निकलकर शेड में जाती है और अपनी स्कीज पहन के रात के अंधेरे में वहां से भागने लगती है, पर माउंटेन मैन पीछे से यानिक के सर पर पिकैक्स मारकर उसे बेहोश कर देता है। जब यानिक को होश आता है तो वो देखती है कि उसके दोस्तों की लाशें उसके ऊपर पड़ी हुई थी और माउंटेन मैन उन सबको स्लेड के ऊपर रखकर कहीं ले जा रहा था। तभी माउंटेन मैन पीछे देखता है और यानिक बेहोश होने का नाटक करती है। फिर एक जगह पर आकर माउंटेन मैन रुक जाता है और आगे बढ़कर गहरी खाई को देखने लगता है। वो इन सबकी बॉडीज को खाई में फेंकने वाला था। उनकी बॉडीज पे से कपड़ा हटाकर वो सबसे पहले मिकाल और इनगन की बॉडी को ले जाकर खाई में फेंक देता है और उसके बाद वो एरिक की बॉडी को ले जाता है। यानिक उसे ये करते देख रही थी, तभी उसकी नजर मॉर्टन के पॉकेट पे पड़ती है जिसके अंदर वो बॉक्स कटर था। जब तक माउंटेन मैन एरिक की बॉडी को फेंक रहा था वो फटाक से बॉक्स कटर निकाल लेती है और उस माउंटेन मैन के आने पर फिर से बेहोश होने का नाटक करती है। वो मॉर्टन टोबियास की बॉडी को ले जाकर फेंक देता है। अब वो यानिक को फेंकने वाला था और जैसे ही वो उसका पैर पकड़ता है यानिक बॉक्स कटर उसके गर्दन में घुसा देती है और भागकर उसका पिकेक्स उठा लेती है। वो माउंटेन मैन पर वार करती है, पर माउंटेन मैन बहुत ताकतवर था। वो उससे पिकेक्स छीनकर उसे खाई की तरफ ढकेलता है और यानिक नीचे गिरते गिरते बचती है। माउंटेन मैन उसे पिकेक्स से मारने ही वाला था, तभी यानिक उसके गॉगल्स निकाल देती है और यानिक के साथ हम देखते हैं कि उस आदमी के लेफ्ट आई पर बर्थ मार्क था। दो सेकंड के लिए यानिक भी हैंग हो जाती है, पर बाय सरप्राइज माउंटेन मैन अपना पिकेक्स छोड़ देता है और यानिक मौके का फायदा उठाकर पिकेक्स का हैंडल उसके पैर में घुसा देती है और उठकर धड़ाधड़ पिकेक्स से उस पर वार करती है, जिससे वो खाई में गिरने ही वाला था। फिर यानिक उसी का पिकेक्स उसके सीने में घुसा देती है, जिससे माउंटेन मैन घुटनों पे आ जाता है। फिर यानिक उसे लात मारकर खाई में गिरा देती है। गिरते हुए माउंटेन मैन को उसके बचपन के फ्लैशबैक आते हैं, जब वो अपनी जान बचाने के लिए भीख मांग रहा था और उसके ऊपर बर्फ डाली जा रही थी। वो लड़का ऊपर अपने माँ बाप को देखता है जो उसे बर्फ में जिंदा दफना रहे थे। तभी माउंटेन मैन की बॉडी धाड़ से जमीन को हिट करती है और हम देखते हैं कि यानिक के दोस्तों के साथ उसकी भी बॉडी वहां पड़ी होती है।
थकी हुई यानिक वहीं बेहोश हो जाती है और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। तो जैसा कि मैंने पहले कहा कि इस मूवी के दो और पार्ट है, तो अगर अभी मैं आपको इस सीरीज की थ्योरी एक्सप्लेन करूंगा तो इसके आने वाले अगले दोनों पार्ट की स्टोरी स्पॉइल हो जाएगी, खास करके तो थर्ड फिल्म की जो इस सीरीज की प्रीक्वल है। तो इसलिए मैंने सोचा है कि सारे पार्ट्स एक्सप्लेन करने के बाद ही मैं आपको इस सीरीज से रिलेटेड पूरी हिस्ट्री एक्सप्लेन करूंगा और हो सके तो माउंटेन मैन और उसकी हिस्ट्री के ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। पर हाल ही के लिए मैं आपको इस फर्स्ट पार्ट से रिलेटेड कुछ स्पॉइलर फ्री डिटेल्स बता सकता हूँ। अब इस फर्स्ट पार्ट को देख के हम यही जान सकते हैं कि माउंटेन मैन जिसको बचपन में उसके माँ बाप ने मारने की कोशिश की थी, वो कैसे तो वहां से बच निकला। उसके कई साल बाद उसके माँ बाप भी गायब हो गए। अब माँ बाप के गायब होने के बाद माउंटेन मैन को लगा कि इलीगली सही होटल तो उसका ही हुआ, तो उसने उसी होटल में अपना अड्डा बना लिया। और इसके बाद टूरिस्ट के वहां से लापता होने का सिलसिला शुरू हो गया। जो भी यूटनहाइम के पहाड़ों पे आता या उस होटल के आसपास भी भटकता वो गया समझो। और इसीलिए न्यूज़पेपर्स में उस होटल के बारे में न्यूज़ थी कि ये होटल ऑफ इविल है। माउंटेन मैन टूरिस्ट और लोगों को मार के उनकी चीज़ें कलेक्ट करता था और ये पागलपन वो क्यों करता था ये उसी को ही पता। और उनकी लाशों के साथ वो क्या करता था ये तो आपने देख ही लिया। मेरे ख्याल से पुलिस को लोगों की बॉडीज इसलिए नहीं मिली होगी कि वहाँ के चील या जानवर उन बॉडीज को खा लेते होंगे। अब बात करते हैं इस मूवी से रिलेटेड कुछ डिटेल्स के बारे में। मूवी में जो माउंटेन लॉज दिखाया गया है और उस होटल से रिलेटेड जितने भी सीन्स आपने देखे, चाहे वो पेंट्री से लेकर बेसमेंट तक हो, वो सारे सीन्स रियल थे। कोई भी सीजीआई यूज नहीं किया गया और वो लॉज असली में वहाँ है जो कि अब भी ओपन है, जिसका रियल नाम है लेयर वसबू माउंटेन लॉज, जो कि नॉर्वे के लेयर डैलन शहर में स्थित है। आप चाहे तो वहाँ जा भी सकते हैं, सिर्फ प्रार्थना करना कि वहाँ आपको सच का माउंटेन मैन न मिल जाए। इसके बाद मूवी में एक सीन था जहां यानिक और मिकाल बेसमेंट में उस माउंटेन मैन के रूम में जाते हैं और वहां उन्हें दूसरी चीजों के साथ कुछ न्यूज़पेपर्स के आर्टिकल्स मिलते हैं, जिसमें एक आर्टिकल में उस होटल को ऑन्स्केपेंस होटल कहा गया है, मीनिंग होटल ऑफ इविल, जो कि डिस्क्राइब करता है कि ये एक अबेंडेंड लॉज है। और स्टैनली क्यूब्रिक की द शाइनिंग मूवी और स्टीफन किंग की नॉवेल द शाइनिंग दोनों का ही नॉर्वेयन टाइटल ऑन्स्केपेंस होटल है। इस मूवी में लॉज के अकेलेपन के साथ साथ फोन संपर्क की कमी होना द शाइनिंग मूवी का एक और रेफरेंस है। तो ये था मेरा Cold Prey वन मूवी का complete explanation only first part से रिलेटेड कुछ थियरीज और डिटेल्स के साथ, और मुझे गारंटी है कि आपको ये मूवी जरूर पसंद आई होगी। सेकंड पार्ट ठीक फर्स्ट पार्ट की एंडिंग से ही शुरू होगा, तो इसीलिए Cold Prey की कंप्लीट स्टोरी से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल नोटिफिकेशन आइकन भी दबा दें, ताकि जैसे ही सेकंड पार्ट रिलीज हो तो आपको सबसे पहले पता चले। अब हमेशा की तरह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करो, आपको एक्सप्लेनेशन कैसा लगा ये मुझे कमेंट्स में बताओ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा The Cinema Cult को हर जगह फैला दो। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो दोस्तों, हमें टेन के का टारगेट पूरा करना है और मुझे पूरा यकीन है कि आप लोग ये जल्दी ही पूरा कर लोगे। और साथ ही में मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलो अगर आपको जानना है कि इस सीरीज के बाद मेरी आने वाली वीडियोस किस मूवी पर होगी, क्योंकि मैं मेरे आने वाली वीडियोस की अपडेट वहां पर डालता रहता हूँ और इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलता हूँ मैं आपसे इस सीरीज के सेकेंड पार्ट के साथ, और तब तक के लिए स्टे विद द कल्ट.